गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं Aanchal Agarwal from Maharaja Agrasen public school Hisar. बच्चों, पिछली वीडियो में हमने हमारी बसंत हिंदी पाठ्य पुस्तक का दूसरा अध्याय किया था। आज बच्चों, हम हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक का तीसरा अध्याय करेंगे। बच्चों, आपकी डेट शीट आ गई है, आपको पता ही है ना यूटी की? आपको मैंने डायरी दी है, आपने उस डायरी को लर्न किया? बच्चों, अब हमें साथ साथ होमवर्क के साथ साथ हमारी टेस्ट की तैयारी भी करनी है। तो बच्चों, अब हम पढ़ेंगे हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक का तीसरा अध्याय। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ तीन, समझ आई बात। यह कहानी एक जापान देश की है, जहाँ एक हेनरी नाम का धनी व्यक्ति रहता था। उसके पास अरबी घोड़ा था। अब हम इस कहानी को पढ़ेंगे। जापान देश में हेनरी नाम का एक धनी व्यक्ति रहता था। उसके पास एक शानदार अरबी घोड़ा था। हेनरी उसकी देखभाल करता था। उसने अपने बगीचे में घोड़े के लिए छोटा सा घर बना रखा था। घोड़ा भी बड़ी लगन से अपने मालिक की सेवा करता था। धीरे धीरे घोड़ा बूढ़ा हो गया। उसे अपने स्वामी की उतनी सेवा नहीं हो पाती थी। हेनरी को उसका दाना पानी अखड़ने लगा। दाना पानी बच्चों क्या होता है? जो खान पान दिया जाता है। अखड़ने लगा यानी कि अब उसको अच्छा नहीं लगता था उसको दाना पानी देना। एक दिन उसने बूढ़े घोड़े को बाग के बाहर खदेड़ दिया। खदेड़ दिया क्या होता है बच्चों? बाहर निकाल दिया। घोड़ा बेचारा भोजन की तलाश में मारा मारा फिरने लगा। जो भी घास फूस, सड़ी गली सब्ज़ियाँ मिल जाती, वह उन्हें खाकर पेट भर लेता। जापान के राजा के महल के बाहर बहुत सुंदर बगीचा था। वहाँ पे उस देश में एक जापान का राजा भी रहता था और उसके महल के बाहर बहुत सुंदर बगीचा था बच्चों। राजा ने बगीचे के द्वार पर एक रस्सी में एक घंटी बंधवा रखी थी। क्या बंधवा रखी थी बच्चों? घंटी बंधवा रखी थी। जिस व्यक्ति को राजा की सहायता की आवश्यकता होती, वह रस्सी खींचकर घंटी बजा देता था। घंटी की आवाज़ सुनकर राजा उस व्यक्ति को अपने सामने बुलवाता, उसकी फरियाद सुनता और सहायता का प्रबंध कर देता था। बच्चों, जिस व्यक्ति को भी आवश्यकता होती वो क्या करता? सहायता की आवश्यकता होती, घंटी बजा देता था। एक दिन राजा की महल के बाहर निकला तो उसकी नज़र रस्सी पर पड़ी। बारिश और धूप के कारण रस्सी सल सल, रस्सी गल और सड़ गई थी। राजा ने पहरेदार से कहा, देखो यह रस्सी गल गई है, किसी के खींचते ही टूट जाएगी, आज ही इस रस्सी को बदल दो। बच्चों, क्या कहा था राजा ने पहरेदार से कि यह रस्सी गल गई है, इसे आज ही बदल दो। राजा जाके जाने के बाद पहरेदार ने रस्सी खींचकर तोड़ दी और नई रस्सी लेने चला गया। एक दिन बजा, उस दिन बाज़ार बंद था, उसे नई रस्सी नहीं मिली। पहरेदार ने सोचा, एक ही दिन की तो बात है, आज मैं घास की रस्सी बाँध देता हूँ, कल नई मज़बूत रस्सी ले आऊँगा। पहरेदार ने लगी बगीचे से लंबी लंबी घास तोड़ी और उसकी रस्सी बंटकर, यानी कि बनाकर उसमें घंटी बाँध दी। तभी भूख से व्याकुल हेनरिक का घोड़ा उधर आ गया। हरी घास की रस्सी देखकर उसके मुँह में पानी आने लगा। वह रस्सी चबाने लगा। खाते खाते रस्सी को रस्सी को झटका लगा और घंटी बज उठी। राजा ने घंटे की आवाज़ सुनकर सेवक को बाहर भेजा। सेवक ने आकर कहा, महाराज, फाटक के पास एक बूढ़ा घोड़ा खड़ा है। लगता है भूखा है, इसलिए वह घंटी में बंधी रस्सी ही खा गया। राजा ने तुरंत सेवक को आज्ञा दी, घोड़े को बगीचे में ले आओ और उसे दाना पानी दो। उसने घंटी बजाकर हमारी सहायता मांगी है। यह भी पता करो यह घोड़ा किसका और क्यों भटक रहा है। थोड़ी देर बाद सेवक ने आकर सूचना दी, महाराज, यह घोड़ा रईस हेनरी का है। उसने उसे घर से निकाल दिया है। राजा ने हेनरी को बुलावा भेजा। हेनरी राजा के सामने उपस्थित हुआ। राजा ने हेनरी से कहा, क्या ये घोड़ा तुम्हारा है? जी महाराज, हेनरी ने कहा, तुमने इसे घर से क्यों निकाल दिया? राजा ने पूछा। हेनरी बोला, यह घोड़ा मेरे किसी काम का नहीं रहा है महाराज, यह बूढ़ा हो गया है, इसे रखकर मैं क्या करूँगा? राजा को हेनरी की बात सुनकर बड़, बड़ा क्रोध आया, किंतु उसने शांत रहकर कहा, हेनरी, कल तुम बूढ़े हो जाओगे तो तुम्हारे बाल बच्चे ही तुम्हारी देखभाल करेंगे, वे तुम्हें भोजन ढूँढने के लिए सड़कों पर तो नहीं निकाल देंगे। इस घोड़े ने तुम्हारी इतनी सेवा की और तुम इसे घर से निकाल तो निकाल दिया। राजा की बात सुनकर हेनरी का सिर शर्म से झुक गया। उसने राजा से वह घोड़ा, राजा से क्षमा मांगी और उस घोड़े को घर ले आया और उसकी भले प्रकार देखभाल करने लगा। बच्चों, हमें इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? हमें इस कहानी से बच्चों क्या शिक्षा मिलती है? हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें अपने फ़ायदे के लिए दूसरे का उपयोग नहीं करना चाहिए। दूसरी बच्चों, कि हमें हमारे घर में जो बड़े बुज़ुर्ग हैं उनकी सेवा करनी चाहिए, या घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जिससे कोई काम नहीं हो रहा तो उसकी हमें हेल्प करनी चाहिए। बच्चों, हम इसके शब्दार्थ करेंगे। धनी, अमीर, धनी, अमीर, लगन, किसी काम में पूरी तरह से लगना, अखरना, बुरा लगना, फरियाद, शिकायत, देखभाल, जाँच पड़ताल, सहायता, मदद, व्याकुल, बेचैन, व्याकुल, बेचैन। बच्चों, अब आगे छोटे क्वेश्चन है आपके। हेनरी किसकी देखभाल करता था? हेनरी अरबी घोड़े की देखभाल करता था। राजा ने बगीचे के द्वार पर क्या बंधवा रखी थी? घंटी बंधवा रखी थी। रस्सी खींचकर कौन घंटी बजा देता था? बस जिसको भी राजा से सहायता की आवश्यकता होती वह घंटी बजा देता था। क्या हेनरी राजा के सामने उपस्थित हुआ? हाँ, हेनरी राजा के सामने उपस्थित हुआ। बच्चों, भी सही पर निशान लगाने वाले क्वेश्चन है, जिसको आप एमसीक्यू भी कहते हो। हेनरी को किसका दाना पानी अखरने लगा? घोड़े का। रस्सी बदलने को राजा ने किससे कहा? पहरेदार से। रस्सी कौन चबाने लगा? घोड़ा। बच्चों, ये गद्यांश है जिसके प्रश्न कुछ दिए हुए हैं और उनके आंसर आपको इस गद्यांश में से पढ़कर बता।
देखो बच्चों, हेनरी कहाँ रहता था? जापान देश में। घोड़ा बड़ी लगन से क्या करता था? अपने मालिक की सेवा करता था। एक दिन हेनरी ने क्या किया? एक दिन हेनरी ने उस बूढ़े घोड़े को बाग से बाहर खदेड़ दिया। देखो बच्चों, फोर्थ क्वेश्चन आपका प्रश्न क्या है? ये है खाली स्थान है, रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है हमें। घोड़ा बेचारा भोजन की तलाश में डैश डैश फिरने लगा, मारा मारा फिरने लगा। डैश और धूप के कारण रस्सी सड़ गल गई थी। बारिश और धूप के कारण रस्सी सल और गल गई थी, गल गई थी। भूख से व्याकुल डैश का बूढ़ा घोड़ा उधर आ गया। हेनरी का बूढ़ा घोड़ा उधर आ गया। राजा की बात सुनकर हेनरी का सिर डैश से झुक गया, शर्म से झुक गया। बच्चों, कुछ स्टेटमेंट्स दी गई है, कुछ लाइनें दी गई है। देखो यहाँ पे हमें बतानी है वो लाइनें सही है या गलत है। फर्स्ट क्या है? हेनरी के पास अरबी कुत्ता था? नहीं बच्चों, क्या था? वेरी गुड, घोड़ा था। तो ये स्टेट, ये क्या है? लाइन गलत है। राजा के महल में एक सुंदर बगीचा था बच्चों? यस, ये सही है। राजा के जाने के बाद पहरेदार ने रस्सी खींचकर तोड़ दी थी। सही है बच्चों, क्योंकि पहरेदार से ही राजा ने कहा था ना कि ये गल गई है। राजा ने हेनरी को बुलावा भेजा। राजा ने हेनरी को ही भेजा था ना सेवक से बुलावा। सही है। हेनरी ने राजा से माफी नहीं मांगी, मांगी थी ना बच्चों, और घोड़ा वापस ले गया था। तो ये वाली बात गलत है, इसलिए हम इसको क्रॉस कर देंगे। बच्चों, अब ये मिलान करो है, इसमें हम पशु पक्षियों की आवाजों को उनसे मिलाएँगे। कुत्ता क्या करते हैं? भों भों। कौवा क्या करते हैं बच्चों? क्या करते हैं कौवा? काव काव। बिल्ली क्या करती है? मैं क्या करती है बच्चों? म्याऊं म्याऊं। बकरी क्या करती है? मे मे। कबूतर क्या करते हैं? गुटर गू। चिड़िया क्या करती है? ची ची। अब बच्चों वाक्य बनाओ है। बस देखो वाक्य बनाओ, मैंने आपको हमेशा बोला है कि आप अपने वाक्य बनाओ, अपने आप से भी कर सकते हो। जैसे बगीचा, राजा के महल में सुंदर बगीचा था। आप ऐसे भी लिख सकते हो, मेरे घर के सामने सुंदर बगीचा है, या हमारे स्कूल में एक सुंदर बगीचा है। देखभाल, हेनरी घोड़े की देखभाल करता था। आप ऐसे भी लिख सकते हो, मैं अपने छोटे भाई की देखभाल करती हूँ, या हमें पशु पक्षियों की देखभाल करनी चाहिए। मालिक, दुकान का मालिक आ गया, या यह कपड़े, यह दुकान का मालिक है। कुछ भी लिख सकते हो बच्चों, या हेनरी घोड़े का मालिक था। बच्चों, अब हमारे बड़े प्रश्न उत्तर हैं। हेनरी ने घोड़े को बाग से बाहर क्यों खदेड़ दिया था? हेनरी ने किस लिए घोड़े को बाग से बाहर खदेड़ा था? क्योंकि घोड़ा बूढ़ा हो गया था और वो उसकी सेवा नहीं कर सकता था और हेनरी को उसका दाना पानी अखड़ने लगा था। बच्चों, मैं इन इन प्रश्न उत्तर के आपको आंसर लिख के दे दूँगी, आप लिख लेना। अभी मैं आपको समझा देती हूँ। राजा ने पहरेदार से क्या कहा था? क्या कहा था बच्चों? कि यह घंटी सड़ और यह रस्सी गल और सड़ गई है, इसको बदल दो। राजा ने सेवक को क्या आज्ञा दी? राजा ने सेवक को आज्ञा दी थी ना कि यह घोड़े ने, इस घोड़े ने हमारी सहायता मांगी है, तो इसे महल के बाग में ले जाओ और इसे दाना पानी दो और पता करो यह घोड़ा किसका है। राजा ने हेनरी को क्या समझाया? राजा ने हेनरी को समझाया था ना कि भी हमें किसी अपने फ़ायदे के लिए दूसरे का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि हेनरी ने घोड़े का अपने फ़ायदे के लिए उपयोग किया ना। बस यही क्वेश्चन है बच्चों, आपको लिखने और लर्न करनी है। बच्चों, आपकी यूटी की डेट शीट आपके पास आ गई होगी। मैंने आपको होमवर्क डाला है कि आपको एक्सरसाइज लर्न और राइट करनी है और ये सारा होमवर्क आपको अपनी कॉपी में राइट करना है। ओके बच्चों, थैंक यू.